नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Vector Educator पर और मैं आपके लिए लेके आया हूं पाँच का पंच। रोज की तरह ही आज सबसे पहले कोट, अगर हारने से डर लगता है तो जीतने की इच्छा कभी मत रखना दोस्तों, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। पहला प्रश्न, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने संस्थापना दिवस समारोह पर भारत मौसम विज्ञान विभाग के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? चार ऑप्शन है, मौसम, बादल, बिजली या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों हाल में ही जो मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है मौसम, जैसा कि आप देख सकते हैं मौसम ऐप लॉन्च किया गया है। यह मोबाइल ऐप जो है वो आम लोगों के लिए बहुत ही सरल ढंग से ऑपरेट कर सकते हैं। यह ऐप प्ले स्टोर और ऐप स्टोर दोनों पर ही उपलब्ध है। इस मोबाइल ऐप की पांच सुविधाएं हैं। पांच सुविधाएं कौन-कौन सी हैं? पहली है वर्तमान मौसम की जानकारी। क्या है दोस्तों? वर्तमान मौसम की जानकारी, जिसमें 200 शहरों के लिए रोजाना 8 घंटों पर वर्तमान तापमान, आर्द्रता, हवा की गति एवं दिशा का अध्ययन किया जाता है। दूसरा जो इसमें दिया गया है वो दिया गया है नाउकास्ट, यानी आप वेदर का मौसम की जानकारी हासिल कर सकते हैं। तीसरा जो है वो है नगर पूर्वानुमान। नगर पूर्वानुमान में क्या है? भारत के लगभग साढ़े चार सौ शहरों के आसपास की मौसम की स्थिति ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, चौबीस घंटे सातों दिन दी जाएगी। पांचवा क्या है? चेतावनी। चेतावनी भी इस ऐप में ऐड है। खतरनाक मौसम की जानकारी के लिए तीन कलर कोड, रेंज, ऑरेंज और येलो, जो आने वाले पांच दिनों की जानकारी देते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है रडार उत्पाद, यानी नवीनतम स्टेशनवार रडार उत्पादों का प्रत्येक 10 मिनट पर अध्ययन किया जाता है। तो ये पांच सुविधाएं किस ऐप में मिलेंगी? मौसम में मिलेंगी। ठीक है दोस्तों, इस ऐप को इक्रिसेटी की डिजिटल एग्रीकल्चर एवं यूथ टीम एवं Indian Institute of Tropical Meteorology Pune तथा भारत मौसम विज्ञान द्वारा तैयार किया गया है। ठीक है दोस्तों, इसकी स्थापना 2006 में हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह। चलिए हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व बाघ दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों इसका सही जवाब दीजिए, कब मनाया जाता है विश्व बाघ दिवस? कब मनाया जाता है विश्व बाघ दिवस? ठीक है दोस्तों, अब इसके बारे में मैं आपको कुछ जानकारी दूंगा। इस देखिए, केंद्रीय पर्यावरण मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर भारत के लोगों को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड समर्पित करेंगे। क्यों मिलेगा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड, क्यों मिलेगा, इसकी जानकारी, जिसमें बाघों और अन्य वन्य जीवनों की निगरानी रखने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा कैमरों का जाल बिछाने के रूप में देश के प्रयासों को मान्यता दी गई है। ठीक है दोस्तों, अब इंटरनेशनल टाइगर्स डे क्यों मनाया जाता है? रूस के पीटर्सबर्ग में 2010, कब दोस्तों? 2010 में बाघ क्षेत्र वाले देशों के शासन अध्यक्षों ने बाघ संरक्षण पर सेंट पीटर्सबर्ग घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर कर कर 2022 तक बाघ क्षेत्र की अपने सीमा में बाघों की संख्या दुगुना करने का संकल्प लिया। इसी बैठक में 29 जुलाई, कब? 29 जुलाई को विश्व बाघ दिवस मनाने की घोषणा की गई। तो दोस्तों कब की गई थी? 29 जुलाई को। याद रखना दोस्तों, कब की गई थी बाघ दिवस की घोषणा? 29 जुलाई को। ठीक है, आगे जानकारी देता हूं। आगे इसके बारे में हम जानना और भी जान लेते हैं। भारत में दुनिया भर में रहने वाले बाघों की कुल संख्या के लगभग 70% बाघ भारत में रहते हैं। अगर इंडिया में बाघों की संख्या की स्थिति की जानकारी ली जाए तो महाराष्ट्र में 312, मध्य प्रदेश में 526, उत्तराखंड में 442, कर्नाटक में 524 और तमिलनाडु में दो सौ चौंसठ। ये सर्वाधिक संख्या बता रहा हूं। इसके अलावा और छुटपुट बाघों की संख्या है। 2020 तक टोटल बाघों की संख्या थी उनतीस सौ ठीक है दोस्तों, चलिए हम आगे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न में है, हाल में ही भारत ने किस देश को 10 ब्रॉडगेज इंजन सौंपे हैं? चार ऑप्शन है, बांग्लादेश, नेपाल, ईरान और म्यांमार। दोस्तों हाल में ही भारत देश ने बांग्लादेश को 10 ब्रॉडगेज इंजन सौंपे हैं। किसने? विदेश मंत्री एस जयशंकर और रेल और वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल साहब ने। ये क्यों दिए गए हैं? भारत एवं बांग्लादेश के बीच पार्सल और कंटेनर ट्रेन सेवाओं की शुरुआत हो और ताकि व्यापार का आदान प्रदान रेल मार्ग से हो सके। बांग्लादेश के बारे में कुछ जानकारी, राजधानी ढाका, भाषा बंगाली, राष्ट्रपति अब्दुल हामिद, प्रधानमंत्री शेख हसीना, आज़ादी 26 मार्च 1971, मुद्रा बांग्लादेशी टका। ठीक है दोस्तों, किस भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश द्वारा 2021 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण की मेजबानी की जाएगी? चार ऑप्शन है, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब और महाराष्ट्र। चलो इसका देखते हैं क्या जवाब है। जैसा कि मैं इसमें देख रहे हैं आप, खेलो इंडिया का 2020, खेलो इंडिया 2020 अब चौथा संस्करण जो खेला जाएगा वो खेला जाएगा पंचकुला हरियाणा में। कब खेला जाएगा? 2021, 2021 Tokyo, Tokyo, Tokyo Olympic game के बाद खेला जाएगा। ठीक है दोस्तों, पहला कहाँ खेला गया था? नई दिल्ली में खेला गया था। उस दूसरा कब खेला गया था? पूना में खेला गया था। तीसरा गुवाहाटी में और चौथा पंचकुला में खेला जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर हम देखें तो पहला 2018 में खेला गया था, दूसरा 2019 में खेला गया था, तीसरा 2020 जनवरी में खेला गया था और चौथा 2021 में खेला जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम आगे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, किस एशियाई देश ने कोरोना वायरस के प्रसार के बीच सभी वन्य जीवों के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? कंबोडिया, थाईलैंड, वियतनाम या म्यांमार। चलिए इसको देखते हैं, इसका उत्तर देखिए। ये जो वियतनाम है, वियतनाम के प्रधानमंत्री में ही हाल में ही एक आदेश पर हस्ताक्षर किए है जिसमें वन्य जीवों के सभी आयात पर प्रतिबंध लगा दिया गया है जो या तो मृत या जीवित हैं, जिसमें अंडे या लार्वा शामिल है, उन सब पर प्रतिबंध लगा दिया है। क्यों लगाया है? कोरोना वायरस के फैलने के बीच यह प्रतिबंध लगाया गया है जो दवा या भोजन के उपयोग किए जाने वाले लुप्त प्राय वन्य जीवन उत्पादों के लिए एक लोकप्रिय गंतव्य है। क्या है? वियतनाम। इस राजधानी देखें, हनोई, भाषा वियतनामी, राष्ट्रपति डू एंग त्रोंग, प्रधानमंत्री ग्यून तन जुंग, आज़ादी मिली 2 सितंबर 1945 को फ्रांस द्वारा। मुद्रा जो चलती है वो है दोंग। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं, जैसा कि रोज चलता है, आज 28 जुलाई है, वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। अगर आपको ये शो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, जय हिंद।